Hello friends, hope you are doing well. मेरा नाम है शकील अहमद। तो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube channel let's understand pharma पर। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर रहे होंगे। और फ्रेंड्स, अभी आपके पास जैसे कि तीन दिन बचे हुए हैं, तीन से चार दिन आप समझ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी आपको चाहिए कि आप जितना ज़्यादा हो सके एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करें। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बेसिकली मैं आपके साथ जो डिस्कस करने वाला हूं वो है कि आप जो टू आवर एग्जाम में आपके टू our का जो एग्जाम है उसको बेसिकली आप उन टू आवर्स को कैसे यूटिलाइज करें, कितने क्वेश्चन आप अटैम्प्ट करें और कौन कौन से क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने चाहिए और कौन से को आपको स्किप करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, बेसिकली because मैं इतनी सारी रिक्वेस्ट मुझे आ रही हैं, इतने सारे मैसेज आ रहे हैं कि हम कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें एक अच्छी रैंक के लिए। तो फ्रेंड्स, उसी को ध्यान में रखते हुए ये वीडियो मैंने यहाँ पे बनाई है। हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे इसमें और ये वीडियो बहुत छोटी रखूंगा फ्रेंड्स, क्योंकि अभी आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस टाइम को आप अपनी प्रिपरेशन के लिए दे सकें। तो फ्रेंड्स, चलते हैं डिस्कशन की तरफ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज़ कि अगर आपको क्वेश्चन में अपनी एक्यूरेसी दिखानी है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं एक्यूरेसी के साथ, तो फ्रेंड्स उसके लिए सबसे पहली जो चीज़ है वो है आपको रिलैक्स रहना। एग्जाम हॉल में भी रिलैक्स रहना और एग्जाम देने से पहले भी आपको रिलैक्स रहना। मतलब कि जैसे आपका कल एग्जाम है तो आज आपको चाहिए कि आप अच्छे से नींद लें ताकि आपके जो कंसेप्ट हैं वो रिटेन रह सकें। क्योंकि फ्रेंड्स, आप देखेंगे कि होता ऐसा है कि हम बहुत सारे कंसेप्ट पढ़ते हैं और एग्जाम जैसे ही एग्जाम हमारे सामने ओपन होता है उस टाइम हमें क्या होता है कि कंसेप्ट दिमाग से निकल जाते हैं। फिर हमें थोड़ा अफसोस होता है कि हमने कल इसको पढ़ा भी और फिर भी हमें याद नहीं आ रहा है। तो इसके लिए सबसे बेटर जो चीज़ है फ्रेंड्स वो है आप थोड़ा रिलैक्स करें, अच्छे से अपनी नींद पूरी करें। ये फ्रेंड्स, ये वो चीज़ें हैं जो हर कोई आपको बताता है। यानी कि आप अपने डॉक्यूमेंट सारे वेरीफाई कर लें कि आपके पास वो सारे डॉक्यूमेंट हैं जो एग्जाम सेंटर में लगने वाले हैं। लेकिन फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, क्योंकि एग्जाम सेंटर में क्या होता है फ्रेंड्स, आप देखेंगे कि हर कोई नर्वस हुआ होता है, वहाँ पे हर किसी को टेंशन रहती है कि कैसे क्वेश्चन आएंगे, क्या होगा, कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, कितने अटेम्प्ट कर पाऊंगा। तो इस नर्वसनेस को, यानी कि इसे नर्वसनेस को हम कैसे रिलैक्सेशन में चेंज करें, ये चीज़ मैं आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स, जब मैं NIPER जे डबल ई एग्जाम देने गया हूँ फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने मास्टर के लिए भी एग्जाम दिया और पीएचडी के लिए भी एग्जाम दिया। तो फ्रेंड्स, इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए जो नर्वसनेस है, मैं क्या करता था फ्रेंड्स, वही चीज़ मैं आपको यहाँ पे बेसिकली बताऊंगा। हो सकता है ये चीज़ आपके लिए भी हेल्पफुल हो सके। अब फ्रेंड्स, सपोज कीजिए कि आप एग्जाम सेंटर में या एग्जाम हॉल में जहाँ पे आपका डेस्कटॉप है वहाँ पे 45 मिनट या 40 मिनट पहले आप जाके बैठ चुके हैं। अब होगा क्या फ्रेंड्स, 45 मिनट बहुत ज़्यादा लगते हैं फ्रेंड्स वहाँ पे, क्योंकि ये जल्दी से नहीं निकलते हैं, क्योंकि हम नर्वस रहते हैं। और जाहिर सी बात है, जब हम नर्वस रहते हैं या हम रिलैक्स नहीं रहते तो टाइम काटना हमारे लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है, थोड़ा डिफिकल्ट पड़ता है। तो इस कंडीशन में फ्रेंड्स करें क्या, क्योंकि मैंने दो बार एग्जाम दिया है, तो मैंने क्या किया फ्रेंड्स कि आप अगर देखेंगे आपके आसपास दूसरे लोग भी आते हैं, दूसरे स्टूडेंट्स भी आते हैं, तो आप उनसे बात कर सकते हैं। क्योंकि मोस्टली फ्रेंड्स मैंने जो ऑब्जर्व किया है, एग्जाम स्टार्ट होने से पहले तो स्टूडेंट्स आपस में बात कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में करें क्या कि आपके जो आसपास के स्टूडेंट हैं लेफ्ट राइट के, आप उनसे थोड़ा बात करें कि आप कहाँ से हैं, कि कितने दिन से प्रिपरेशन कर रहे हैं, कुछ भी आप उनसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। लेकिन हाँ, एग्जाम से रिलेटेड आपको बात बिल्कुल नहीं करनी है उनसे, ना आपको कितनी आपने स्टडी की, क्या क्या पढ़ के आए, वो चीज़ें आपको वहाँ पर डिस्कस नहीं करनी है। आपको जो बेसिकली उनसे बातचीत करनी है वो नॉर्मल टॉक करनी है, जिससे होगा क्या कि आपका ध्यान जो है वो नर्वसनेस से हटके, जो टेंशन है आपको उससे हटके थोड़ा रिलैक्स हो जाएगा। तो इस कंडीशन में फ्रेंड्स होगा क्या कि आप जो हैं रिलैक्स रहेंगे, तो इससे आपकी जो एक्यूरेसी है एग्जाम में और परफॉर्मेंस है वो इंक्रीज होगी। तो ये चीज़ आप अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है फ्रेंड्स। मैंने पीएचडी का जब एग्जाम दिया तो उस टाइम भी फ्रेंड्स मेरे पास में अगर आप देखेंगे कि आपके आसपास ऐसा भी हो सकता है फ्रेंड्स पीएचडी वाले जो कैंडिडेट हैं वो भी आपको मिल जाएँ। तो मैंने जब एग्जाम दिया तो मेरे जो लेफ्ट और राइट थे वो मास्टर वाले स्टूडेंट थे, तो मैंने उनसे बात की फ्रेंड्स। तो इससे होता क्या है फ्रेंड्स, रिलैक्सेशन आपको मिलता है और आप रिलैक्स रहते हैं, और रिलैक्स रहेंगे तो अल्टीमेटली आपकी जो परफॉर्मेंस है वो इंक्रीज होगी। तो ये आप कर सकते हैं। हो सकता है आपको सुपरविजन जो वहाँ पे इन्विजिलेटर है वो मना करे, लेकिन फ्रेंड्स इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, आप धीरे धीरे वहाँ पे बात कर सकते हैं और वो इतना ज़्यादा एग्जाम स्टार्ट होने से पहले ध्यान भी नहीं देते हैं इस चीज़ पे, है ना। अब सेकंड चीज़ जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जो सबसे ज़्यादा पूछी गई है वो है कि आप कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें एक अच्छी रैंक के लिए। फ्रेंड्स देखिए, ये क्वेश्चन मेरे को समझ नहीं आ रहा है कि मतलब कैसे लोगों के दिमाग में आ रहा है, क्योंकि बेसिकली जो कंसेप्ट है यहाँ पे, अगर आपने जीपेट का एग्जाम सारे बच्चे दे चुके हो और क्वालिफाइड भी आप कर चुके हो, तो सेम मार्किंग सिस्टम है जो जीपेट वाला वही NIPER के अंदर भी है। यानी कि जो मार्किंग सिस्टम, यानी कि आप अगर देखें जीपेट के केस में एक क्वेश्चन के आपको 4 नंबर मिल रहे थे और 1/4 की नेगेटिव मार्किंग थी। तो यहाँ पे फर्क सिर्फ इतना है कि यहाँ पे एक मार्क का एक क्वेश्चन है और सेम टू सेम 1/4 की नेगेटिव मार्किंग है। यानी कि अगर आप इस सिस्टम को देखें तो आप पाएंगे कि दोनों जो सिस्टम है वो एज इट इज है, यानी कि दोनों के दोनों में जो मार्किंग सिस्टम है वो सेम है। अब आप मेन जो दिक्कत होती है वो इसलिए होती है फ्रेंड्स कि NIPER कभी भी जो आपके मार्क्स होते हैं उन्हें रिवील नहीं करता, वो डायरेक्ट आपको आपकी रैंक दे देता है। अब लेकिन फ्रेंड्स अब जाहिर सी बात है आपके मार्क्स से ऊपर ही आपकी रैंक आएगी, तो उसमें आपको ये टेंशन लेने वाली बात ही नहीं है कि हम कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। देखिए, क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का जो बेसिक क्राइटेरिया है वो है कि आपको कितने क्वेश्चन एग्जैक्ट आते हैं। जितने क्वेश्चन आपको एग्जैक्ट आते हैं, जितना आपको लग रहा है कि मैं इनमें श्योर हूं, उतने क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। अब आपके पास कोई कट ऑफ तो है नहीं कि हाँ इतनी कट ऑफ अगर हो, इतनी में इतने नंबर, अगर मान लीजिए 200 का क्वेश्चन पेपर है तो उसमें से अगर मैं 100 ला देता हूं तो ये कट ऑफ है, यानी कि मेरा हो जाएगा। तो इस कंडीशन में तो आप क्या कर सकते हैं कि 100 एक्यूरेट हो जाते हैं या 105 आपके एक्यूरेट हो जाते हैं, तो आप रिस्क ले सकते हैं 5 क्वेश्चन के एक्सपेंस में। तो फ्रेंड्स इस कंडीशन में तो आपके लिए ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपके पास अगर कट ऑफ नहीं है तो फिर सवाल आता है कि हम रिस्क लें तो कितना लें। अब फ्रेंड्स यही सबसे बड़ी दिक्कत है कि स्टूडेंट ये क्वेश्चन पूछते हैं, क्योंकि होता यह है फ्रेंड्स कि हम देखेंगे हमारे टाइम में भी ऐसा था, लोग कहते हैं कि ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ। मैंने अभी जो पीएचडी का एग्जाम दिया तो उसमें फ्रेंड्स आप देखें कि टोटल क्वेश्चन 175 थे। अगर आप देखें फ्रेंड्स 175 में से मैंने जो अटेम्प्ट किए वो 105 के आसपास अटेम्प्ट किए, यानी कि 70 क्वेश्चंस जो थे मैंने उनको छोड़ दिया। अब फ्रेंड्स जो 105 क्वेश्चन मैंने अटेम्प्ट किए उनमें मैं बहुत ज़्यादा श्योर था, हाँ हो सकता है उनमें 5 क्वेश्चन रॉन्ग भी हों, लेकिन फ्रेंड्स मेरे जितने भी दोस्त, जितने भी मेरे जान वाले थे, उन सब ने क्वेश्चन जो अटेम्प्ट किए वो 130 प्लस 140 के अराउंड किए। तो मुझे भी उस टाइम टेंशन आ गई थी फ्रेंड्स कि हाँ यार ये तो बहुत गलत हो गया क्योंकि मैंने क्वेश्चन कम किए हैं। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप रिजल्ट देखें तो अभी आप मेरी अगर डिस्क्रिप्शन में भी देखेंगे तो फ्रेंड्स जो ऊपर वाले की कृपा से तो फ्रेंड्स ऑल इंडिया रैंक मुझे वन मिला पीएचडी के एंट्रेंस एग्जाम में। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे इस चीज़ से कंक्लूजन मैं क्या निकाल रहा हूँ कि आपकी जो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की काउंटिंग है उस पर आपकी रैंक डिसाइड डिपेंड नहीं करेगी फ्रेंड्स। जो रैंक आपकी डिपेंड करेगी फ्रेंड्स वो करेगी कि आपने क्वेश्चंस को कितनी एक्यूरेसी के साथ किया। अब अगर आपको क्वेश्चन एक्यूरेट आ रहे हैं, आपको लग रहा है कि मैं इन क्वेश्चन में श्योर हूं, तो आप चाहें तो 200 के 200 भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, ऐसा कोई कट ऑफ लिमिट नहीं है। लेकिन बेटर मैं आपको जो सजेस्ट करूंगा, जो एडवाइस दूंगा फ्रेंड्स, वो यही कि आप जितने आपको एक्यूरेसी के साथ आ रहे हैं उतने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। फ्रेंड्स देखिए मैं आपको यहाँ पे एक एग्जांपल भी दे देता हूँ। लेट सपोज कि एक स्टूडेंट ए है, उसने अटेम्प्ट किए हंड्रेड क्वेश्चन। अब जैसे कि फ्रेंड्स उसने हंड्रेड क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, आपको लग रहा होगा टू हंड्रेड में से हंड्रेड क्वेश्चन अटेम्प्ट किए तो बहुत कम किए, लेकिन आप देखिए कि मान लीजिए वो उनमें श्योर है और उसके ninety five ninety five question हैं जो वो करेक्ट भी निकलते हैं उनमें से, क्योंकि वो उनको पहले से ही उन पर यकीन था कि हाँ मेरे जो ये क्वेश्चन है इनमें मैं श्योर हूँ। अब होगा क्या, अगर आप कैलकुलेट करने बैठेंगे इसके नंबर तो आप देखेंगे कि 93.75 नंबर आपको कैलकुलेशन में वहां पे मिलेंगे। लेकिन वहीं पे देखिए दूसरा स्टूडेंट है जिसने 150 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, क्योंकि उसको कट ऑफ तो पता ही नहीं है। अब मान लीजिए उसके 100 क्वेश्चन भी सही हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे जो 50 क्वेश्चन इनकरेक्ट हुए हैं उनकी वजह से उसको एक्सपेंस देना पड़ा और उसकी वजह से जो उसके नंबर बैठे वो है 87.5%। ये फ्रेंड्स एक एग्जाम्पल था उनके लिए जो रिस्क लेते हैं। अब अगर आप एक्यूरेट करते हैं तो फिर तो कोई ऐसा कट ऑफ फिक्स है ही नहीं कि आप इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। अब देखिए अगर इनमें रैंकिंग बनेगी इन दो स्टूडेंट में तो फर्स्ट रैंक इसको जाएगी, जाहिर सी बात है, और सेकंड रैंक इसको जाएगी। तो आपके नंबर के ऊपर ही आपकी जो रैंक है वो NIPER रिवील करता है। और फ्रेंड्स अब जीपेट के केस में तो ऐसा भी हो जाता है कि आपकी देखेंगे कि पांच बच्चों की रैंक एक जैसी है, यानी कि आप देखें कि पांच बच्चों की रैंक फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड, यानी कि पांच बच्चों की रैंक 400 है। लेकिन NIPER के केस में फ्रेंड्स ऐसा नहीं होता, रैंक रिपीट नहीं होती, हर एक बच्चे की एक यूनिक रैंक होती है फ्रेंड्स, क्योंकि यूनिक रैंक के बेसिस पे ही उसको एडमिशन देंगे। अगर चार बच्चों की रैंक एक जैसी हो गई तो फ्रेंड्स एडमिशन के में जो काउंसलिंग होगी उसमें वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए NIPER में मोस्टली क्या होता है कि रैंक हर एक की यूनिक होती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जो आपकी रैंक कैलकुलेट होगी वो कैलकुलेट होगी आपके मार्क्स से बेसिस पे, और जो आपके मार्क्स आएंगे उनके बेसिस पे रैंक कैलकुलेट होगी, और रैंक कैलकुलेशन के बेसिस पे ही आपको नंबर हैं जो वो मिलेंगे। अब फ्रेंड्स आप एक चीज़ तो यहाँ से आपको नोट कर लेनी है कि आपको सिर्फ इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं जिनमें आप श्योर हैं। अब ऐसा फ्रेंड्स बिल्कुल नहीं है, मैं आपको ये चीज़ बता सकता हूँ, मैंने अपने जो मास्टर के NIPER जे डबल ई का एग्जाम दिया था उसमें भी मैंने 135 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे और आप मेरी रैंक डिस्क्रिप्शन में जाके भी फ्रेंड्स देख सकते हैं, एक अच्छी खासी रैंक मेरे को मिल गई थी फ्रेंड्स। तो इसीलिए फ्रेंड्स मैं बोलता हूँ कि अगर आपको जो मैक्सिमम आप एक कट ऑफ लेके चलें अपने क्वेश्चंस की, तो उसको ऐसे फिक्स मत कीजिए कि मैं अगर 150 बोल रहा हूं तो आप 150 अटेम्प्ट कीजिए। नहीं फ्रेंड्स, आपको किसी दूसरे के कहने से कोई कट ऑफ सेट नहीं करनी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की। बेसिकली आपको ये देखना है कि आपको कितने क्वेश्चन उनमें से आ रहे हैं। अब ये तो हो गया फ्रेंड्स कि आपको कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ये टोटली डिपेंड करता है आप पे, और रैंक आपकी डिपेंड करेगी आपने कितने क्वेश्चन एक्यूरेसी के साथ अटेम्प्ट किए। तो लेकिन फ्रेंड्स अब आप चाहें तो फ्रेंड्स हमने भी एक NIPER का मॉक टेस्ट स्टार्ट किया है 25 रुपीज़ में। अगर आप देखें जो थर्टी जो थर्टी जून है उसको होगा फ्रेंड्स, आप चाहें तो उसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स अब एक तीसरी चीज़ और आपको मैं बता दूं फ्रेंड्स कि क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट कैसे करना है। आप देखें कि 200 क्वेश्चन है और आपके पास टाइम 120 मिनट है, यानी कि टाइम आपके पास बहुत कम है। एक दूसरा फैक्टर जो फ्रेंड्स मेरा मानना है जो रैंक डिसाइड करता है वो है non pharma part. Non pharma part में भी फ्रेंड्स होता क्या है कि मोस्टली लोग जो होते हैं वो नॉन Pharma पार्ट में एप्टीट्यूड आप देखें, रीजनिंग देखें, इन पार्ट्स को छोड़ देते हैं। उसके पीछे रीज़न क्या है फ्रेंड्स कि लोग जो स्टूडेंट्स हैं वो बिना क्वेश्चन को देखे ही ये अजम्पशन लगाए बैठे हैं कि ये टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस हैं और ये ज़्यादा टाइम ले जाएंगे, इसलिए उनको डायरेक्टली वो विदाउट देखे उनको छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स इस कंडीशन में होता क्या है कि उनकी रैंक थोड़ी डाउन चली जाती है। अब आप अगर उस स्टूडेंट्स को देखें जो इन नॉन Pharma पार्ट वाले जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करता है, तो फ्रेंड्स आप देखें कि ये एक रैंक बूस्टर का काम करते हैं। नॉन Pharma पार्ट आपको करना ही करना है। क्वेश्चंस आप देखें इतने इजी होते हैं फ्रेंड्स, आप मैं यकीन के साथ आपको कह सकता हूं अगर आपने थोड़ा भी एप्टीट्यूड पार्ट की प्रैक्टिस की होगी तो आप 20 सेकंड्स के अंदर वो क्वेश्चन कर देंगे। हाँ, अगर आपको लग रहा है कि नहीं ये 20 सेकंड से ज़्यादा ले रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स कुछ क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं कि हाँ जो 20 सेकंड से ज़्यादा ले सकते हैं, लेकिन वो टाइम आपको मैनेज करना पड़ेगा। और जो Pharma के क्वेश्चन होते हैं वो तो अगर आपको आ रहे हैं तो आप 10 टू 15 सेकंड में उनको अटेम्प्ट कर सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको एक चीज़ मैं और बताता हुआ चलूँ कि आप ये बिल्कुल ना सोचें कि किसी क्वेश्चन को देखने के लिए मुझे सेकंड चांस मिलने वाला है। आप यही सोच के चलें कि हाँ ये जो क्वेश्चन मेरा है ये मेरे को अभी देख रहा हूँ और यही मेरा लास्ट टाइम है इसका देखने का। तो आप ये सोच के चलें और टाइम को थोड़ा मैनेज करें। अगर आपके पास बाद में थोड़ा बहुत टाइम बच भी जाता है तो वो तो फ्रेंड्स आपके लिए एक एक्स्ट्रा अपॉर्चुनिटी रहेगी वहाँ पे। दूसरी चीज़ फ्रेंड्स आप ये चीज़ भी दिमाग में रख लें कि अगर आप किसी क्वेश्चन को देख रहे हैं, मोस्टली मोस्टली केसेस में मैंने क्या देखा है फ्रेंड्स कि आप किसी क्वेश्चन को देखते हैं और आपके जो फर्स्ट ऑप्शन ब्रेन में क्लिक करता है वही मोस्टली उसका आंसर होता है। तो ऐसे केसेस में अगर आपको लग रहा है 50-50% चांस है, लेकिन आपने जब उस क्वेश्चन को देखा तो आपका ब्रेन में एक आंसर तो उसका एकदम से क्लिक कर गया, दूसरा आंसर जो था वो आपको लगा कि ये भी हो सकता है, आप अब कंफ्यूज हैं उनमें, तो आप डेफिनेटली ऐसा अगर रिस्क लेना भी चाहें तो उस ऑप्शन के साथ जाएं जिसको आपने फर्स्ट टाइम आपके ब्रेन पे क्लिक किया। तो ये था फ्रेंड्स कुछ Strategy, आप उम्मीद है कि ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। फ्रेंड्स इस Strategy को आप डेफिनेटली अपने फ्रेंड्स के साथ जो NIPER की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके साथ भी श्योर उनके साथ भी इसको शेयर करें। अब फ्रेंड्स ये सेवन वन सेवेंटी फाइव लिखा हुआ है, जो इसको ऐसा मत समझ लेना कि मैं वन सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने के लिए बोल रहा हूँ। ये पीएचडी एंट्रेंस के अंदर जो क्वेश्चंस आते हैं वो वन सेवेंटी फाइव आते हैं और मास्टर एग्जाम्स के अंदर जो क्वेश्चंस आते हैं वो टू हंड्रेड आते हैं। टाइम दोनों के लिए सेम है। तो ये नंबर यहाँ पे पीएचडी एंट्रेंस के जो क्वेश्चंस हैं उनको डिनोट कर रहा है। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये हेल्पफुल लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इन फ्यूचर भी हम आपको और अच्छी अच्छी आपके जब NIPER में चले जाएंगे तो आपको रिसर्च लेवल की जो वीडियोस हैं वो आपको हम प्रोवाइड कराएंगे, कैसे रिसर्च करते हैं, लिटरेचर कैसे करते हैं, उन सब से रिलेटेड भी आपको वीडियोस डेफिनेटली इस चैनल पे मिलने वाली हैं। तो फ्रेंड्स ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम के लिए। अच्छे से करना है फ्रेंड्स, अपना हंड्रेड परसेंट देना है, जितना आप, आप प्रैक्टिस कर सकें उतना ज़्यादा आप प्रैक्टिस कीजिए फ्रेंड्स। और आपके अगर शॉर्ट नोट्स हैं जो आपने बनाए होंगे डेफिनेटली प्रिपेयर करते वक्त, उनको आप कंटिन्यू रिवाइज करते रहें, थोड़े थोड़े टाइम उनको दें फ्रेंड्स, क्योंकि शॉर्ट नोट हैं तो वो आपको बहुत जल्दी आपके रिवाइज हो जाएंगे। और फ्रेंड्स हमारा Telegram ग्रुप में मैंने ऑलरेडी जो हमारी Pharma करंट अफेयर की जो सीरीज़ थी हमने स्टार्ट की थी, उसकी पीडीएफ भी वहाँ पे शेयर कर दी है, आप उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो friends once again all the best for your exam, do your best.